So hello everyone guys, Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So guys good evening everyone, या फिर गुड मॉर्निंग जब भी आप रीडिंग देख रहे होगे। सो गाइस यहाँ पे आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ saggitarius धनु राशि वालों के लिए कैसा रहेगा ये जून का महीना, ओके June month saggitarius के लिए कैसा रहने वाला है। सो, यहाँ पे गाइस सबसे पहले तो मैं starting of the month, mid of the month और end of the month tarot के थ्रू देखूंगी, देन आपकी एनर्जीज चेकआउट करूंगी, देन आपके लिए लास्ट में गाइडेंस देखेंगे। Okay and guys reading start कर लेते हैं आपके टैरो के through. Okay and reading start करने से पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को। Okay and hit the bell icon guys. Okay so and all पे सेट कर देना सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। सो, यहाँ पे guys starting of the month के लिए सबसे पहले तो सिक्स ऑफ कप्स और टू ऑफ वॉन्ड्स कार्ड आया है। Okay and also guys personal reading अगर आपको लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे ही डीएम कर सकते हो। अगर अगर आपको क्रिस्टल बाय करने हैं तो भी आप मुझे इंस्टाग्राम पे ही मैसेज कर सकते हो। ठीक है, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा या ऊपर आप अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। एंड यहाँ पे guys mid of the month के लिए फोर ऑफ कप्स आया है और eight of pentacles, end of the month के लिए eight of swords and Sagittarius last card आपके लिए है। यहाँ पे empress card, wow amazing. So यहाँ पे bottom of deck guys two of swords आया है। मिडिल एनर्जीज क्या आई है यहाँ पे आपके लिए, seven of swords. Okay so सबसे पहली चीज़ तो गाइस आपके लिए अगर मैं ओवरऑल एनर्जीज देखूँ धनु राशि saggitarius, आपका जून का महीना कैसा रहने वाला है, June month आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। सबसे पहले तो गाइस यहाँ पे सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स और टू ऑफ स्वॉर्ड्स ये शो करता है कि आप कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो इस टाइम अपने लाइफ में। ओके आपको लग रहा है कि यस लड़ाई झगड़े फाइट्स हो रही हैं, बट आपकी लाइफ में कुछ नहीं हो रहा है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है धनु राशि, है ना। एंड यस ये दिख रहा है मुझे कि आप लोग कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो चुके हो लाइफ को लेकर। आपको किसी ने अगर धोखा दिया है तो गाइस उस वजह से भी आप लाइफ आपकी लाइफ में कंफ्यूजन आ चुकी है। ओके कि आप किस सिचुएशन, किस दिशा में बढ़ो। ओके लाइक love marriage या अरेंज marriage, या पैसा कमाना है या नहीं कमाना है, या फिर लाइक होता ना ये खाना है, मतलब कंफ्यूजन किसी ना किसी वे में कंफ्यूज हो आप, या फिर हर एक सिचुएशन में आप कंफ्यूज हो जाते हो। ओके सो ये एनर्जीज हो सकती हैं आपके लिए। एंड यहाँ पे गई स्टार्टिंग ऑफ द मंथ है आपके लिए सिक्स ऑफ कप्स और यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स है। सो ये शो करता है आपकी लाइफ में कि आप लोग कहीं ना कहीं सोलमेट एनर्जीज में हो, सोलमेट आपकी लाइफ में कोई ना कोई हो सकते हैं जिनके साथ आपका रिश्ता यहाँ पे दिख रहा है, या फिर आपके सोल फैमिली या सोलमेट आपको इस मंथ के स्टार्टिंग में मिल सकते हैं। ओके saggitarius या तो मिल चुके हो आप क्योंकि दो तारीख है आज, है ना, या फिर गाइज आने वाले टाइम में आप मिलने वाले हो। टू ऑफ वॉन्ड्स है, कहीं ना कहीं अभी वेट कर रहे हो आप किस सिचुएशन में कुछ करने का, या फिर कोई बिजनेस स्टार्ट करने का, या फिर गाइज कोई ट्रैवल करने के बारे में सोच रहे हो आप। ओके सो यहाँ आपके लिए यही एनर्जीज दिख रही हैं कि आपको कहीं ना कहीं जाने के बारे में आपको कहा जा रहा है, या फिर आपको कहा जा रहा है कि यस आप वेट कर रहे हो किसी चीज़ के होने का, या आपको सोलमेट का ही वेट है अपने कि आपके सोलमेट आपकी लाइफ में आए, या आपको वेट है कि आपकी लाइफ में आपके पार्टनर आ जाएं, आपकी जिनसे शादी हो वो आ जाएं। आपको वेट है कि आपका career में आपको कोई लाइक होता है ना, आपके career में आपको प्रमोशन मिले, आपकी ये विश है, तो ऑफ कोर्स मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि आपकी वो विश पूरी होते हुए दिख रही है। ओके बट यस थोड़ा वेट करिए, आपकी वो विश पूरी हो जाएगी mid of the month. But yes यहाँ पे राशियाँ जो इंपॉर्टेंट है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस और ऑल्सो यहाँ पे है आपके लिए Aries, Leo, Sagittarius important. And overall अगर मैं एनर्जीज में आपको बताऊँ तो स्वॉर्ड्स के कार्ड आए थे दोनों। ओके तो ये आपको शो करते हैं Gemini, Libra, Aquarius full overall month के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट राशियाँ हो सकती हैं। And also guys I don't know, फिर से गाइज ये मक्खियाँ पता नहीं क्यों आती हैं, मैं क्यों आ रही है गाइज ये मेरे रूम में, अभी थोड़े टाइम से ही आने लगे। I think गर्मी की वजह से छाँव में आती हैं ना, अंदर आ जाती हैं घर के, और फिर गर्मी रात को बाहर निकल जाती हैं, ऐसा कुछ हो सकता है। ओके क्योंकि अभी इवनिंग का टाइम है आपकी जब मैं रीडिंग कर रही हूँ। ओके सो यहाँ पे guys mid of the month आपका कैसा रहने वाला है, सबसे पहले तो फोर ऑफ कप्स है यहाँ पे, एंड यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज है। ये शो करता है आपकी लाइफ में थोड़ा हार्ड वर्क, आप लोग हार्ड वर्क करते हुए दिख रहे हो गाइज इस मिड ऑफ द मंथ में, फुल अपना hundred percent two hundred percent देख रहे हो, दे रहे हो अपने काम में। आपके सामने गाइस ये रिश्ते हो सकते हैं, ये career में ऑप्शंस हो सकते हैं, तीन चार ऑप्शंस आ रखे हैं, तीन ऑप्शन लाइक हैं, बट ये इंसान फिर भी उसको देख के हैप्पी नहीं है। बट एक आपकी तरफ ऑफर आने वाली है, फोर्थ ऑप्शन, जो कि फोर्थ ऑफर जिसको आप एक्सेप्ट करते हुए दिख रहे हो। ओके एंड यहाँ पे आपके लिए गाइस कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस और टॉरस, वर्गो, Capricorn इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको इसके ऊपर काम करना ही पड़ेगा, चाहे आप कुछ भी सोच लो अब, ठीक है, but yes you have to work on this. Okay end of the month के लिए आपके लिए एट ऑफ स्वॉर्ड्स और यहाँ पे एम्प्रेस कार्ड है। सो ये शो करता है आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं stuck energies end of the month में कहीं ना कहीं आपका माइंड स्ट्रक हो सकता है, आपका माइंड को ऐसा हो सकता है कि यस अब मैं क्या करूँ आगे, इतना कुछ कर चुका हूँ, कर चुकी हूँ, बट अब क्या करना है आगे। ओके सो ये सिचुएशन आपके सामने आ सकती है, बट यस आपको कहा जा रहा है डोंट वरी, आपको स्ट्रक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके एट ऑफ स्वॉर्ड्स ये शो करता है कहीं ना कहीं आप बंधे हुए भी नहीं हो, बट आपने खुद की ही थिंकिंग की वजह से खुद को बांध रखा है। लाइक फॉर एग्जांपल आपके घर वाले बहुत ओपन माइंडेड है, बट आप खुद ही बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट हो, ठीक है, आप खुद ही बहुत ज़्यादा लाइक होता है ना नैरो माइंडेड हो, मतलब आप खुद ही अपने आप को खुश नहीं रखते हो, बस अपने अंदर ही रखते हो हर एक बात। बट आपके फैमिली वाले कैसे हैं, वो फुल हैप्पी गो लकी वाली, अ, फीलिंग है। तो आपकी ही विश थी कि आपको ऐसे रहना है, सो उस वजह से ये हो सकता है। द एम्प्रेस कार्ड है, आपको कहा जाए निखर कर आओ गाइस, बाहर निकलो, अपनी ये थिंकिंग छोड़ दो नेगेटिव, या फिर जो स्टक थिंकिंग है ना उसको ख़त्म करो, ओवर थिंकिंग को ख़त्म करो, सो that आप एक एम्प्रेस के रूप में बाहर आ पाओ। ओके, चाहे आप गर्ल हो चाहे बॉय, आप बहुत केयरिंग बनते हुए दिख रहे हो अपने लिए, बहुत मदरली केयरिंग नेचर। अगर आप प्रेगनेंसी चाहते हो तो एंड ऑफ द मंथ तक आपको वो न्यूज़ मिल सकती है। ओके, एंड यस saggitarius, यहाँ पे ये भी है कि आपका career बहुत ब्राइट होने वाला है एंड ऑफ द मंथ तक, मतलब जैसे 26 से लेके 30 तक की डेट के बीच में। ओके, बहुत हैप्पी गो लकी की एनर्जी फिर रहने वाले, ग्रोथ मिल रही है आपके career में। ओके आपको सो यहाँ पे गाइज यही टैरो के थ्रू एनर्जीज थी आपके लिए। सो अब मैं आपकी एनर्जीज चेकआउट कर लेती हूँ। धनु राशि कैसा रहेगा आपका ये जो जून का महीना है। ओके, यहाँ पे guys starting of the month, mid of the month और एंड ऑफ द मंथ की एनर्जीज होगी। So starting of the month आपका कैसा रहने वाला है? ओके, हैप्पी फैमिली गाइस, घर में बहुत खुशियाँ दिख रही हैं स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में आपके guys. Okay, so happy family आपको फील होने वाली है आपके घर में, लाइक एंजॉयमेंट वाली मोमेंट हो सकती है कोई ना कोई। मिड ऑफ द मंथ में गाइस कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा money के ऊपर फोकस करने के बारे में सोचो, तभी हार्डवर्क कर रहे थे आप एट ऑफ पेंटिकल्स के रूप में। एंड बहुत ज़्यादा सेक्सुअल अट्रैक्शन भी दिख रही है। ओके, कहीं ना कहीं सेंशुअल एंड सेक्सुअल पावर्स भी आपकी इंक्रीज हो रही हैं, तो आपको कहा जा रहा है उस एनर्जीज को किसी अच्छी जगह पे लगाओ। ओके धनु राशि। एंड यहाँ पे ये है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं, अ, आर्कएंजल माइकल बहुत हेल्प करने वाले हैं आपकी लाइफ में इस टाइम। एंड 1111 आपको मिड ऑफ द मंथ में बहुत दिख सकता है। एंड यहाँ पे एंड ऑफ द मंथ में एक्शन लीजिए गाइस थोड़ा, ठीक है, आपको यही बोला जा रहा है, एक्शन की एनर्जीज हैं, चाहे आपकी लव लाइफ है, चाहे career है, चाहे गाइस मैरिड लाइफ है, उसमें एक्शन लेने की यहाँ पे ज़रूरत है। लाइक आपके पार्टनर आपसे रूठ गए हैं तो मनाने कौन जाएगा, तो आप मना लो, ठीक है, आपके पास ऑप्शन है ना मनाने की, तो आप मना लो उनको, ठीक है। तो एक्शन लीजिए तभी आपकी लाइफ में आपको, अ, लाइक चाहे वो लव लाइफ है चाहे career है, एंड यस बैलेंस करते हुए दिख रहे हो आप लोग अपनी लाइफ में। ओके, इस टाइम 4 नंबर, 35 नंबर, 8 नंबर, 17 या फिर 8 8 नंबर आपको बहुत दिख सकता है। सी दिस 8 8 8, ट्रिपल एट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है इस टाइम। ओके, एंड 26 कहीं ना कहीं लड़ाई झगड़े की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं, थोड़ा फाइटिंग स्पिरिट में आप रह सकते हो, तो थोड़ा सा, अ, रिलैक्स रहिए, एंगरनेस को दूर रखिए अपने आप से। ओके, सो that जो कि जो भी फ्यूचर में इश्यूज क्रिएट होने वाले हैं वो ना हों। सो, यहाँ पे गाइस कौन से स्पिरिट गाइड्स और गॉड और गॉडेसेस आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं? ओके, कौन सी गॉड और गॉडेसेस आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं? Om Namah Shivay. Okay so Diana आई हैं गाइज, आपको जो चाहिए फोकस रखिए अपने इंटेंशंस को। Okay and yes think about what you desire. So वो सोचिए जो आपकी इच्छा है, ठीक है। एंड अपनी इच्छाओं के बारे में सोचना स्टार्ट करो एंड अपनी साइट्स को हाई रखो, जो आपकी इच्छाएं हैं उनको बहुत ऊंचा रखो, ठीक है। एंड यस एक्सपेक्ट करिए बेस्ट पॉसिबल आउटकम ही आपकी लाइफ में आ पाए। एंड आपकी साइकिक इंसाइट यहाँ पे आए हैं, आपकी साइकिक एबिलिटीज़ बहुत हाई होने वाली हैं, आपकी थर्ड आई चक्रा ओपन होने वाला, आपकी इंट्यूशन बहुत हाई होने वाली है। See the truth for what it is, okay. सच आपके सामने आता हुआ दिख रहा है। फॉलो करिए अपने इंट्यूशन को, आपको यही बोला जा रहा है, इंट्यूशन को फॉलो करो तो आपकी लाइफ में सब कुछ होता हुआ आपको दिखेगा। ओके एंड यस आप जो चाहते हो वो आपकी लाइफ में हो जाएगा अगर आप अपने इंट्यूशन को फॉलो करोगे। ओके सो गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, धनु राशि saggitarius, आपका June month कैसा रहेगा? So like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys.